Welcome to my YouTube channel BK English Art. आज हम इंग्लिश सीखेंगे एक छोटी सी Moral story के ज़रिए, जिसका नाम है Humanity. Humanity मतलब इंसानियत। ह्यूमन होता है इंसान, Humanity इंसानियत। तो आइए स्टोरी स्टार्ट करते हैं। Once a father and his son went to a temple. Once एक बार, ए फादर एक पिता, एंड his सन और उसका बेटा, वेंट गए, टू अ टेम्पल एक मंदिर में। एक बार एक पिता और उसका बेटा मंदिर में गए। Suddenly the son shouted after seeing the pillars of lions at the entrance of the temple. Suddenly अचानक, सडन होता है अचानक, ऑल ऑफ ए सडन या सडनली, सडनली अचानक से। The sun shouted, बेटा चिल्लाया, शाउटेड चिल्लाना, चिल्लाया। आफ्टर सीइंग देखने के बाद, क्या देखने के बाद? The pillars of lions, pillars होते हैं खंबे, शेरों के खंबे देखकर चिल्लाया। कहाँ पर थे शेरों के खंबे? एट द एंट्रेंस, एंट्रेंस मतलब प्रवेश, at the entrance of the temple, मंदिर के प्रवेश द्वार पर। Run dad or these lions will eat us. बच्चा क्या चिल्लाया? रन डैड, दौड़ो पापा दौड़ो, और नहीं तो, और मतलब अगर नहीं दौड़ोगे तो क्या होगा? और these lions will eat us, नहीं तो ये शेर हमें खा जाएँगे। The dad consoled him by saying, they are just statues, they can't harm us. The dad consoled, console होता है सांत्वना देना। अगर कोई परेशान होता है तो उसको आप सांत्वना देते हैं। The dad consoled him, पापा ने बच्चे को सांत्वना दी। कैसे सांत्वना दी? बाय सेइंग, ये कहने, ये कहकर, they are just statues, they can't harm us. क्या बोला? ये सिर्फ बुत हैं, स्टेच्यूज होता है बुत, ये तो सिर्फ बुत हैं। They can't harm us, ये हमें नुकसान नहीं पहुंचा सकते। हार्म होता है नुकसान पहुंचाना, ये हमें नुकसान नहीं पहुंचा सकते। The son again asked, if these statues of lions can't harm us, how can the statues of God give us blessings? The son again asked, again होता है दोबारा, आस्क पूछना, उस बच्चे ने दोबारा पूछा, If these statues of lions can't harm us, अगर ये लॉयंस के, अगर ये शेरों के बुत हमें नुकसान नहीं पहुंचा सकते हैं, how can the statues of God give us blessings? तो भगवान के बुत हमें आशीर्वाद कैसे दे सकते हैं? ब्लेसिंग्स आशीर्वाद देना, तो भगवान के बुत हमें कैसे आशीर्वाद दे सकते हैं? The father was speechless. Speechless होता है जब हम कुछ बोलने की असमर्थता होती है, जब हम कुछ बोल ही नहीं पाते हैं, उसको कहते हैं स्पीचलेस। पिता कुछ बोल ही नहीं पाए। After many years he wrote in his diary. बहुत सालों के बाद, आफ्टर होता है बाद, मैनी बहुत से, ईयर्स साल, बहुत सालों के बाद, he wrote in his diary, उन्होंने, फादर ने अपनी डायरी में लिखा, I am still speechless on my son's question. Still मतलब अब भी, मतलब जब भी ये बात स्टार्ट हुई थी तब से लेके अब तक भी, आज भी, I am still speechless, मैं आज भी स्पीचलेस हूँ, आज भी कुछ जवाब देने में असमर्थ हूँ। ऑन my sons question, अपने बेटे के प्रश्न का जवाब देने में आज भी असमर्थ हूँ। But I have started searching for God in humans instead of statues. लेकिन, लेकिन मैंने भगवान को ढूंढना शुरू कर दिया है। सर्च होता है खोजना, ढूंढना। मैंने भगवान को खोजना शुरू कर दिया है। कहाँ? इन ह्यूमंस, इंसानों में। इंस्टेड ऑफ स्टेच्यूज, बुतों की बजाय मैंने इंसानों में भगवान को खोजना शुरू कर दिया है। I didn't find God, but I found humanity. I didn't find God, मुझे भगवान नहीं मिला। बट I found humanity, लेकिन मुझे इंसानियत मिल गई। Humanity, इंसानियत। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Please also like and share this video. Thank you for watching.